नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे न्यूज़ यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज एक बड़ी अपडेट निकल कर सामने आ रही है एरियर को लेकर, तो हम आपको इस वीडियो के माध्यम से डिटेल से बताएंगे कब जो कैबिनेट बैठक होगी और डीए पर आखिरी फैसला आएगा। तो जुड़े रहिए दोस्तों हमारे साथ इस वीडियो के लास्ट तक। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज और पेंशनर से संबंधित हो जाती है उसका नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंच सके। तो आइए दोस्तों, एरियर को लेकर क्या बड़ी अपडेट है हम आपको बताते हैं। 7thpaycommission के अनुसार दोस्तों 18 महीने के बकाये डी एरियर पर बड़ा अपडेट दिसंबर में हो सकती मीटिंग मिल सकता है तोहफा। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। नया साल आने वाला है और कर्मचारियों को 18 महीने का जो एरियर है उसका तोहफा दिया जाएगा। दिसंबर में जो कैबिनेट बैठक होगी उसमें दोस्तों केंद्रीय कर्मचारी का डीए बढ़कर इकतीस फीसदी पर पहुंच चुका है। अब उन्हें 18 महीने के डीए जो एरियर का इंतजार है, अब जो सहमति है अभी तक नहीं बनी है। तो इस पर दोस्तों जो दिसंबर में कैबिनेट बैठक होगी, महंगाई भत्ता इकतीस फीसदी हो चुका है, 1 जुलाई से लागू भी कर दिया गया है दोस्तों। यानी कि जो 4 महीने का एरियर का पैसा भी सरकार अपने कर्मचारी को देगी। कुछ महकमों में इकतीस फीसदी का भुगतान अक्टूबर सैलरी में हो चुका है, वहीं कुछ का 30 नवंबर तक हो जाएगा। लेकिन दोस्तों पिछले 18 महीने से रुके डीए का जो एरियर है का पैसा अब तक फैसला नहीं हुआ है कि मिलेगा या नहीं मिलेगा, लेकिन उम्मीद की जा रही है दोस्तों अगले महीने यानी कि दिसंबर में क्रिसमस या न्यू ईयर से पहले कर्मचारियों के डीए एरियर पर भी फैसला हो सकता है। कैबिनेट सेक्रेटरी के साथ मुद्दे पर चर्चा हुई है। modigovernment ने 7thpaycommission के तहत एक, जो डीए है इकतीस फीसदी करने के अलावा केंद्रीय कर्मचारियों को कई बड़े फायदे दिए हैं, लेकिन 18 महीने के डीए एरियर का मुद्दा अभी लटका है। जो नेशनल काउंसिलिंग ऑफ जेसीएम के सचिव स्टाफ साइड शिव गोपाल मिश्रा के मुताबिक काउंसिलिंग ने सरकार से डिमांड रखी है कि डीए बहाल होने पर 18 महीने का जो एरियर भी वन टाइम सेटलमेंट किया जाए। उम्मीद जताई जा रही है कि दिसंबर महीने में कैबिनेट सेक्रेटरी के साथ हुए मुद्दे पर चर्चा हो सकती है। सरकार से भी आश्वासन मिल चुका है। मिश्रा के मुताबिक कार्मिक व प्रशासनिक विभाग और वित्त मंत्रालय व्यय विभाग के अधिकारियों के साथ जेसीएम की ज्वाइंट मीटिंग होनी है। इसमें एरियर के एक मुक्त भुगतान पर चर्चा हो सकती है। कुछ वक्त पहले पेंशनर ने इस मामले में पीएम मोदी से हस्तक्षेप करने को कहा। इसके बाद सरकार ने इस पर विचार करने का आश्वासन दिया। अगर सरकार सहमत होती है तो केंद्रीय कर्मचारियों के लिए अच्छी खबर होगी।
दो बार पहले भी रखी जा चुकी है डिमांड। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं, पहले भी ये डिमांड जो रखी जा चुकी है, केंद्र सरकार ने कर्मचारी पेंशन भोगियों का अठारह महीने का डीए और एरियर बकाया है। संसद के मानसून सत्र में सरकार ने साफ कर दिया है कि महंगाई भत्ते को बहाल किया जा रहा है, लेकिन 18 महीने के डीए एरियर पर कोई फैसला नहीं लिया गया। 26 या 28 जून को हुई कैबिनेट सचिव के साथ बैठक में भी डी एरियर पर कोई बात नहीं हुई। मिश्रा ने कहा है कि मोदी सरकार जल्द ही इस पर फैसला ले सकती है। इससे करीब बावन लाख केंद्रीय कर्मचारी और 60 लाख पेंशन भोगियों को इसका फायदा मिलने की उम्मीद जताई जा रही है। दो लाख से ज़्यादा जो कर्मचारी हैं दोस्तों, उनको एरियर मिलेगा। नेशनल काउंसिल ऑफ जेसीएम के शिव गोपाल मिश्रा के मुताबिक लेवल वन के कर्मचारियों का डीए एरियर ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये से लेकर सैंतीस हज़ार पाँच सौ चौवन रुपये के बीच बनता। वहीं लेवल तेरह यानी कि इसमें सेवन्थ सीपीसी बेसिक पे के अकॉर्डिंग दोस्तों एक लाख तेईस हज़ार सौ रुपये से दो लाख पंद्रह हज़ार नौ सौ रुपये या फिर लेवल चौदह पे स्केल के लिए जो कैलकुलेशन की जाए तो एक कर्मचारी के हाथ में डी एरियर का लगभग एक लाख चौवालीस हज़ार दो सौ रुपये से दो लाख अठारह हज़ार दो सौ रुपये का भुगतान किया जाएगा। जनवरी 2020 से जून 2021 तक डीए जो एरियर कितना बनेगा? केंद्रीय कर्मचारी जिनका न्यूनतम ग्रेड पे अठारह हज़ार रुपये, level one basic pay scale range अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार नौ सौ है को इसमें बताया जा रहा है कि दोस्तों जिसके चार हज़ार तीन सौ दो सौ है उसको अठारह हज़ार से चार फीसदी का इसमें देखते हैं तो सिक्स से मल्टीप्लाई करते हैं, जो आपका आता है वही इसका जो आपका पे ग्रेड के हिसाब से आपका जो इसमें वृद्धि होगी चार हज़ार तीन सौ बीस रुपये होगी। जो आपका इंतज़ार है वो इंतज़ार वही है। ऐसे इसमें बताया गया है कि दोस्तों जिसमें जिसकी सैलरी छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये है उसका चार फीसदी और सिक्स से मल्टीप्लाई करने पर जो तेरह हज़ार छः सौ छप्पन रुपये उनको ये दिया जाएगा। सातवां वेतन आयोग के तहत मिनिमम ग्रेड पे पर केंद्रीय कर्मचारियों का जुलाई से दिसंबर 2020 तक डीए एरियर तीन हज़ार दो सौ चालीस रुपये वालों को दस हज़ार दो सौ बयालीस रुपये मिलेगा। वहीं जनवरी से जुलाई 2021 के बीच डीए जो एरियर की गणना करें तो चार हज़ार तीन सौ बीस रुपये होगा। वहीं दोस्तों इसका करते हैं तो तेरह हज़ार छः सौ छप्पन रुपये मिलेगा। तो ये थी दोस्तों आज की हमारे लेटेस्ट अपडेट। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलेंगे ऐसी बड़ी अपडेट के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद, जय जवान, जय किसान।